नमस्कार, मैं पंकज कुमार अपने YouTube channel में आपका स्वागत करता हूँ। ये देखिए, मैं हूँ आज अपने जो मेरा क्षेत्र है, अपने बीट में हूँ मैं, और ये जो लाइन हम सफाई कर रहे हैं, ये देखिए, ये जंगल को बीच बीच में सफाई करते हैं इसको, मतलब इन्हें बोलते हैं फायर लाइन। फायर लाइन का मतलब ये होता है कि जब गर्मियों का सीज़न आएगा, अभी तो सर्दियों में इसको बना रहे हैं, तो गर्मियों का सीज़न आता है तो ये इधर भी जंगल और इधर भी जंगल, दोनों साइड जंगल होते हैं, तो बीच बीच में हम ये फायर लाइन बनाते हैं। तो फायर लाइन का मतलब ये होता है, अगर बाय चांस कहीं आग लगती है तो एक टुकड़े में अगर इधर आग लगती है तो एक टुकड़े से दूसरे में एकदम से मतलब आग फैलना फैले ना, तो उसके लिए हम ये फायर लाइन बनाते हैं। तो हम ये यहाँ पर जितने भी छोटे छोटे पौधे हैं या छोटे छोटे झाड़ियाँ हो रखी हैं, इनको हम यहाँ से काट देंगे। तो उससे क्या होगा कि जो आग होगी एक टुकड़े से एक उधर जो टुकड़ा है वो जंगल का, उस टुकड़े से इस टुकड़े में नहीं आ पाएगी। तो इसलिए हम इसको करते हैं और इन्हें कहते हैं फायर लाइन। तो फायर लाइन हमने बहुत सारी इसमें हर जंगल में अलग अलग उसमें बनाई होती हैं। तो ये जो है पूरा इसमें जितनी है ये सब सफाई करवा रहे हैं, ये देखिए। और ये सबसे बड़ी लंबी लाइन है, ये लाइन, ये फायर लाइन लगभग दो किलोमीटर से भी आगे तक है ये। अभी हमने इतना, ये हमने किया होगा लगभग आधा किलोमीटर, आधा से भी कम है वैसे, आधे किलोमीटर हमने कर दी है, लगभग डेढ़ दो किलोमीटर और नीचे तक है ये। तो हम इसको भी कर रहे हैं। तो इसलिए मैंने आपको ये दिखाया कि यहाँ पर हम कैसे कर रहे हैं इसको। ये देखो, ये पूरा ऐसे दिख रहा होगा लाइन टाइप के आपको, पूरे आगे इधर जंगल उधर दोनों साइड जंगल, और बीच में हमने ये पूरे सफाई करवा दी है। और आगे अभी इसमें टाइम लगेगा, और इसके बाद बहुत सारी अभी इधर फायर लाइन है उसको भी हम करवाएंगे। और ये देखिए सुबह के अभी सुबह साढ़े आठ बज रहे हैं अभी, और मौसम देखो कितना अच्छा मौसम हो रहा है। ये पूरा यूकेलिप्टस कहते हैं, पहाड़ में से गम का पेड़ कहते हैं ना, वही वाला पेड़ है ये। और इधर भी वही है, और ये बीच में सफाई हम करवा रहे हैं इसमें। तो ये एक छोटी सी एक वीडियो है मैंने बनाई दिखाने के लिए कि कैसे कैसे यहाँ पर आ, काम होता है। तो जो ये है इसे कहते हैं फायर लाइन, ठीक है। फायर लाइन का मतलब होता है कि जो फायर को रोकने का काम करेगा ना उस टाइम पे, जिसमें गर्मियों के सीज़न में, तो इसे कहते हैं फायर लाइन। तो यही हम भी कर रहे हैं। तो ये देखिए आप इसको थोड़ा, और ये देखिए इतना अच्छा यहाँ पर लग रहा है व्यू, देखिए अब कितना अच्छा जंगल है। और देखो हाथी भी यहाँ यहाँ पर हाथी गया है कल शाम, अभी सुबह शाम गया है। यहाँ से देखो पूरा तोड़ा है, ये पूरा तोड़ ताड़ के रखा है उसने। और इसकी जो वो होती है बीट बोलते हैं ना, बीट, उसको जो हाथी का बीट होती है उसे डंग बोलते हैं, डंग। अभी दिखाऊंगा हम आपको कहाँ पर उसने किया है, वहाँ पर उधर किया है, उधर ही चलते हैं, अभी दिखा देता हूँ मैं आपको ना।
ये देखिए आगे, यहाँ से गया हो और यहाँ से उधर को गया होगा वो। ये देखिए, ये चीज़ होती है, इसे डंग बोलते हैं, डंग। इधर को गया, फिर उधर को चला गया, इधर साइड को। तो ये भी एक नॉलेज है कि इसको क्या बोलते हैं करके। तो ये है, अभी हम आगे जो ये काम करवाता हूँ मैं, करते हैं हम काम इसको। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इसको लाइक करो और जो मेरा चैनल है उसको सब्सक्राइब करो। और फिर मैं आगे की वीडियो आगे और बनाएंगे। Thank you.